Free Fire के लिए बेस्ट ऑप्टिमाइज़र आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिसका यूज़ करके आप one G B, two G B, three G B या फिर फोर जी बी रैम वाले फ़ोन पर Free Fire को बिना किसी लैग के, इतना सा भी आपको लैग ना देखने को नहीं मिलेगा, बिना किसी लैग के Free Fire को प्ले कर पाओगे। और इस ट्रिक के यूज़ करने से ना फ्रेम रेट भी इंप्रूव हो जाता है, जिससे आप और भी बेटर स्मूथ गेमिंग एक्सपीरियंस पा सकते हो। और उसके साथ साथ ऐसे ही कुछ यूज़फुल एप्लीकेशन आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जो कि आपको भाई यकीन मानो बहुत काम आने वाला है, बहुत से हार्ड वर्क को इजी बना देता है, जो कि आप डेफिनेटली ट्राई करके देखना, आपको बहुत मज़ा आएगा। बट उससे पहले अभी से इस वीडियो पे एक लाइक कर दो और technomind ujjwal चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि ऐसी अमेजिंग यूजफुल वीडियो अपलोड होते ही आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते। तो फर्स्ट नंबर पे जो एप्लीकेशन निकल कर आता है वो है ए आई कैप्शनर। इन सभी ऐप्स की लिंक ना मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, जो कि आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हो, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री में। ओके, तो इस वाले एप्लीकेशन से आपको क्या हेल्प मिलेगा, देखो जब भी आप कोई सा भी पिक्चर सोशल मीडिया पर अपलोड करते हो तो भाई उसमें कुछ कैप्शन वगैरह तो आपको डालना पड़ता है और वो जाके आप गूगल पर फाइंड करते हो। बट इस वाले एप्लीकेशन के अंदर एक ए आई बेस्ड एप्लीकेशन है, तो भाई आपको इसके अंदर जस्ट इमेज को अपलोड कर देना है, देन आपको automatically best of the best या फिर उस इमेज के लिए जो परफेक्ट कैप्शंस रहता है वो आपको प्रोवाइड कर देता है, जो कि आप जस्ट कॉपी पेस्ट करके अपने सोशल मीडिया पोस्ट को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कमेंट्स एंड शेयर मिले एंड आपका सोशल मीडिया प्रोफाइल और भी बेहतर से बेहतर बनता जाए। इस वाले ऐप को भी आप डेफिनेटली ट्राई करना, हंड्रेड परसेंट फ्री ऐप है और मैं आपको लिंक भी प्रोवाइड करा दूंगा आगे जाकर, ठीक है। अब सेकेंड ऐप की बात करा जाए तो भाई एक स्पेशल Free Fire ऐप है, जिसके अंदर आपको Free Fire को ऐड भी नहीं करना होगा। जस्ट ये एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करो अपने फ़ोन पर, देन ये ऑटोमेटिकली Free Fire को डिटेक्ट कर लेता है। इसके बाद आपको जस्ट बूस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ना अपने फ़ोन को बूस्ट कर लेना है, जो कि अपने फ़ोन को ना आप जो भी वाला फ़ोन यूज़ करते हो उसे Free Fire के लिए ऑप्टिमाइज़ कर देता है। चाहे आपके फ़ोन के अंदर कितना भी रैम क्यों ना हो, वो उसी हिसाब से ऑप्टिमाइज़ करता है ताकि Free Fire स्मूथली रन हो पाए। देन आपको कुछ भी नहीं करना है, इस ऐप को ऑफ करके आप Free Fire को जाके प्ले करोगे तो आपको बेहतर, बेहतर से बेहतर गेमिंग एक्सपीरियंस मिलेगा Free Fire के अंदर। एंड आप देखना पहले के मुताबिक बिल्कुल बिल्कुल लैग आपका फिक्स हो जाएगा एंड गेम के अंदर फ्रेम रेट भी इंप्रूव होने वाला है, जिससे आपको स्मूथ, स्मूथ गेमिंग एक्सपीरियंस मिलेगा, जो कि आप डेफिनेटली अपने एंड्रॉयड फ़ोन पर ट्राई करके देखो अगर आप Free Fire lag से बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हो तो। अब थर्ड ऐप की बात करा जाए तो देखो इस वाले ऐप की नेम है मोबाइल कप।
इस ऐप के अंदर आपको स्पेशली ट्रेंडिंग रिंगटोन्स देखने को मिलता है, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। उन सभी रिंगटोन्स को आप इस जगह पे इस ऐप के अंदर फाइंड करके इसीलिए डाउनलोड करके अपने फ़ोन पर सेट कर सकते हो। यहाँ पे हर एक टाइप के रिंगटोन्स आपको देखने को मिलेगा, जो कि सिंगल क्लिक में डाउनलोड हो जाता है। मैं बहुत ज़्यादा चाहता हूँ आपको इन सभी रिंगटोन्स को एक बार सुनाना, बट आपको पता है ना कॉपीराइट क्लेम नाम का भी एक चीज़ होता है, उसी वजह से मैं आपको सुना नहीं सकता। आप इस वाले ऐप को डाउनलोड करने के बाद देखना, आपको एक से बढ़िया एक ना रिंगटोन्स यहाँ पर देखने को मिलेगा। और इस ऐप को इंस्टॉल करने से पहले आप अपने फ़ोन पर रिंगटोन्स कैसे सेट करते थे या फिर कहाँ से डाउनलोड करते थे वो आप कमेंट करके डेफिनेटली बता देना, ताकि मुझे भी भाई पता चले। और बात करा जाए इस ऐप के अंदर आपको एक स्टैटिक वॉलपेपर सेक्शन भी मिलता है, जिसके अंदर आपको कुछ वॉलपेपर्स देखने को मिलेगा, जिसे आप डाउनलोड करके अपने फ़ोन पर सेट कर सकते हो। बट इससे भी एक बढ़िया वाला वॉलपेपर ऐप मैं आपके साथ इसके बाद शेयर करता हूँ, जो कि है ऐप नंबर फोर ए आई वॉलपेपर्स। इसके अंदर बेसिकली आपको एक कैरेक्टर दिया जाता है जिसे आप फुल्ली कस्टमाइज कर सकते हो अपने मुताबिक, और इसे कस्टमाइज करने के लिए कुछ कॉइन्स की ज़रूरत रहता है, जिसे आप एड्स देखकर या फिर स्पिन वगैरह करके अर्न कर पाएंगे इस ऐप के अंदर से ही, वो भी कम्प्लीटली फ्री में। ओके, तो आप अपने मुताबिक एक कैरेक्टर डिज़ाइन कर लेना, देन उस कैरेक्टर की जो वॉलपेपर बनता है या फिर अलग-अलग बन सकता है, आप जो भी वाला बनाओगे उसे आप होम स्क्रीन पर भी सेट कर सकते हो, चाहो तो लॉक स्क्रीन पर भी लगा पाएंगे। ऐसा कोई सा भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप लॉक स्क्रीन पर नहीं लगा सकते हो। यहाँ पे होम स्क्रीन पे लगाने के बाद ये एआई किस टाइप से काम करता है, देखो जब भी इस कैरेक्टर के ऊपर आप क्लिक करोगे ना तो ये डांस करने लग जाएगी एंड उसके साथ साथ एक म्यूजिक भी प्ले होता है, जो कि एक जापानीज टाइप म्यूजिक है और मुझे जापानीज म्यूजिक बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं आपको भी सुनाना चाहता था यार, बट वो कॉपीराइट चीज़ ना, वो कॉपीराइट क्लेम वाला बहुत बेकार है, बहुत घटिया है हर एक यूट्यूबर्स के लिए, इसी वजह से मैं आपको वो म्यूजिक सुना नहीं सकता, आप खुद से सुन लेना। तो ये वाला एआई एप्लीकेशन भी बहुत परफेक्ट है, बहुत बढ़िया वॉलपेपर क्वालिटी आपको प्रोवाइड करता है। एंड ये जो कैरेक्टर है ना, ये भी मुझे बहुत पसंद है। आप इसे अपने मुताबिक जैसे मर्जी हो वैसा मेकओवर कर सकते हो, वैसा इसको सजा सकते हो एक्चुअली, इसे अगर इंडियन लैंग्वेज में कहा जाए तो। और ये आपको ना बहुत पसंद आने वाला है। इस वाले एआई वॉलपेपर ऐप को भी अपने फ़ोन पर डाल के अपने फ़ोन में इस वाले एआई वॉलपेपर को एक बार सेट करके देखना, आपको भी डेफिनेटली ये वाला एआई वॉलपेपर ऐप बहुत पसंद आएगा। बहुत परफेक्टली ये काम भी करता है। रिसेंट ऐप के अंदर जाकर भी आप देखेंगे तो भाई तब भी ये वॉलपेपर वैसा का वैसा काम कर रहा है जैसे कि होम स्क्रीन पर। अब बात करा जाए ऐप नंबर फाइव की, जो कि भाई मुझे, मुझे एक्चुअली बहुत पसंद है। आप भी ट्राई करके देखना, आपको भी ना आईओएस वाला फील होने वाला है इस वाले ऐप को यूज़ करने के बाद अपने एंड्रॉयड फ़ोन को यूज़ करते टाइम। आईओएस में जो वाला कीबोर्ड दिया गया है ना, जो वो बहुत ज़्यादा मस्त है, बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग है, बहुत ज़्यादा क्लासिक आप इसे बोल सकते हो। एक्चुअली आप उसी वाले कीबोर्ड को अपने फ़ोन पर सेट कर सकते हो। जस्ट इस वाले एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करो। इंस्टॉल करने के बाद आपको जी बोर्ड या फिर जो भी वाला कीबोर्ड आप अपने फ़ोन पर यूज़ करते थे इससे पहले उसे ऑफ करके इस वाले कीबोर्ड को एनेबल कर देना है। देन आप देखना आपके फ़ोन पर आईओएस आईओएस या फिर एप्पल में या फिर आईफोन के अंदर जो भी वाला कीबोर्ड रहता है वो आपके एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर भी आ जाएगा, जिसे आप चाहो तो हमेशा हमेशा के लिए यूज़ कर सकते हो। ये वाला एप्लीकेशन बहुत अच्छा है, बहुत मिनिमल लुक है, आईफोन टाइप आपको सेम टू सेम इसका लुक देखने को मिलेगा। और आईफोन कीबोर्ड या फिर एप्पल का जो कीबोर्ड रहता है वो मुझे एक्चुअली बहुत ज़्यादा पसंद है। आप भी ट्राई करके देखना, आपको भी ये कीबोर्ड डेफिनेटली पसंद आने वाला है। और बात करा जाए इन सभी ऐप्स को, जो जो ऐप्स मैंने आपके साथ शेयर करा उन सभी ऐप्स को आप 100% फ्री में कैसे डाउनलोड करोगे, इसके लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पर आपको World Cup करके लिखा हुआ मिलेगा। World Cup के पास में जो भी वाला लिंक है उस पर क्लिक करते आप गूगल पर पहुंच जाओगे। गूगल से आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन ओपन करना है सिंपली, देन ये आर्टिकल ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको App 1, App 2, App 3 करके हर एक एप्लीकेशन मिल जाएगा, जिसे आप बड़े आसानी से जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। और friends यहाँ पर यह वीडियो ख़त्म नहीं होता है। अगर आप Free Fire के अंदर लैग को और भी बढ़िया तरीके से फिक्स करना चाहते हो तो भाई आप फर्स्ट वाला वीडियो जाकर डेफिनेटली वॉच करना एंड सेकंड वाले वीडियो को फुल्ली वॉच करके आप Free Fire के अंदर पिंग प्रॉब्लम को हमेशा के लिए फिक्स कर सकते हो, चाहे आप कहाँ पर भी या फिर किसी भी जगह पर क्यों ना रहते हो। तो चलिए भाई इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे इन दो वीडियोस पर।